अस्सलामुअलैकुम। खुशनसीब औरत दुनिया की सबसे खुशनसीब औरत वो औरत है जिसके पास एक मुखलिस मर्द है। निकाह करो। लोग कहते हैं पहले संभल जाओ फिर निकाह करना, लेकिन मेरा अल्लाह कहता है तुम निकाह करो, तुम्हें संभालने की ज़िम्मेदारी मेरी है। शोहर और बीवी, जब शोहर अपनी रूठी बीवी को प्यार से मनाता है तो अल्लाह पाक को इसकी ये अदा बहुत पसंद आती है। मर्द, सारे मर्द बुरे नहीं होते, कुछ मुहाफ़िज़ और साइबान भी होते हैं। अगर औरत के सब्र से आब ज़मज़म के चश्मे फूटते हैं तो मर्द के हौसले और सब्र की गवाह करबला की मट्टी है। बीवी का तोहफ़ा, बीवी की खुशियों और ख्वाहिशों का ख़याल रखना शोहर की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वो आपके अलावा किसी से नहीं कह सकती। शोहर का प्यार, वक्त, तवज्जो ही बीवी के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। मर्द औरत की दोस्ती, कुरान पाक में मर्द और औरत की दोस्ती का ज़िक्र कहीं भी नहीं है। इस मुतल्लिक अल्लाह पाक ने फरमाया, और जो तुम्हें पसंद हो उसके साथ निकाह करो। बीवी की गवाही, अपनी बीवी को राज़ी और ख़ुश रखो, क्योंकि क़यामत के दिन वो तुम्हारे हक़ में गवाही देगी। बीवी का एतमाद, बीवी जब अपने मसाइल शोहर को बताती है तो इसका ये मतलब नहीं होता वो शिकायत कर रही है, बल्कि वो आप पर एतमाद करती है। अच्छा शोहर कौन होता है कि शौक़ और नखरे सिर्फ माँ बाप ही पूरे करते हैं। अगर शोहर अच्छा मिल जाए तो शौक़ भी पूरे होते हैं और ज़िद भी। औरत, औरत की तबीयत में एक अजीब तरह का तज़ाद है कि वो गरीब शोहर से पैसे मांगती है और पैसे वाले शोहर से प्यार मांगती है। दूसरी शादी, अगर इस्लाम में बीवी को खावंद के माँ बाप का ख्याल रखने का हुक्म नहीं तो इस्लाम में चार शादियाँ करने का भी हुक्म मौजूद है। मियाँ बीवी का नमाज़ पढ़ना, जब मियाँ बीवी दोनों एक साथ नमाज़ पढ़ रहे होते हैं तो अल्लाह ताला इनके दिलों में बेपनाह मोहब्बत डाल देता है। औरत का हक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत पे सबसे ज़्यादा हक उसके शोहर का है। मर्द, मर्द बड़ी नाजुक मखलूक होती है, इसे औरत का हाय कहना ही मार देता है। मर्द की ताकत, मर्द की असल ताकत इसकी नेक बीवी है। गूंगी औरत, औरत की लंबी ज़ुबान का शिकवा सभी करते हैं, मगर कोई गूंगी औरत से शादी भी नहीं करता। मर्द और औरत, लड़की जहेज़ में तरबियत लेकर आए और मर्द हक महर में इज़्ज़त दे तो बेहतरीन घर तश्कील पा सकता है। शोहर की अहमियत, बाप के बाद शोहर अल्लाह की जानिब से औरत के लिए चुना गया मज़बूत तरीन सहारा है। औरत की खुशी, वाकई औरत ज़ात की खुशियाँ पगड़ियाँ और दुपट्टे खा जाते हैं।
औरत दो मर्दों को। औरत अपनी ज़िंदगी में दो मर्दों को कभी भी नहीं भूलती। एक वो जो उससे मोहब्बत करता है, दूसरा वो जो उसकी इज़्ज़त करता है। मियाँ बीवी का साथ, शोहर का साथ हो तो बीवी मुश्किल से मुश्किल हालात से नहीं घबराती। अगर वही साथ ना दे तो औरत बहुत जल्द थक जाती है। बीवी की तसल्ली, जब शोहर परेशान घर आए और बीवी उसे तसल्ली और एहसास दिलाए तो उसे जहाद जितना सवाब मिलता है। मियाँ बीवी की तलाक, मियाँ बीवी की तलाक में सफ़र उनके बच्चे करते हैं। मर्द को औरत और औरत को मर्द मिल जाता है, मगर बच्चों को ना बाप ना माँ का प्यार मिलता है। बीवी सिर्फ नाम से बदनाम है, वरना तकलीफ़ में साथ सिर्फ बीवी ही देती है। औरत का जहाद, Hazrat Ali ने फरमाया, औरत का जहाद शोहर के साथ अच्छी ज़िंदगी बसर करना है। मियाँ बीवी का रिश्ता, मुझे ऐसी मोहब्बत नहीं चाहिए जो लैला और मजनू के दरमियान थी, बल्कि मुझे ऐसी मोहब्बत चाहिए जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान थी। बीवी का मान, बीवी अपने शोहर को जो चाहे कहती रहे, लेकिन कोई और उसके शोहर की बुराई करे, वो ये बात कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। अमीर मर्द, सबसे ज़्यादा अमीर मर्द वो है जिसकी जेब में औरत की वफ़ा होती है। मर्द की मोहब्बत, मर्द जैसी मुखलिस मोहब्बत औरत कभी कर ही नहीं सकती। बीवी का साथ, ज़िंदगी की तलखियों में खुश मिजाज बीवी का साथ रब की बहुत बड़ी नेमत है, जो अपने मीठे बोल, वफ़ादार और अपनाइत के एहसास से शोहर के सब गम दूर कर देती है। बेहतरीन मर्द, बेहतरीन मर्द वो है जो देर से नाराज़ हो और जल्दी राज़ी हो जाए। पाकीज़ा औरतें, पाकीज़ा औरतें आखिर में हूरों से भी ज़्यादा खूबसूरत होंगी। समझदार बीवी, समझदार बीवी वो होती है जो ज़िंदगी के मामलात में खावंद को बड़ा बना कर रखे, क्योंकि खावंद को अल्लाह ने मर्तबे में बड़ा बनाया है। शोहर बीवी, हम ऐसे माशरे में रहते हैं जहां अगर औरत अपने शोहर का दिल जीत ले तो इस पर पहला इल्ज़ाम जादू का लगता है। औरत की ज़िंदगी में पैसा ही सब कुछ नहीं होता, प्यार और एहसास करने वाला साथी हो तो औरत गरीबी में भी मलका जैसी ज़िंदगी गुजारती है। पत्थर, औरत वो पत्थर है जिसको दुनिया की कोई नफ़रत नहीं तोड़ सकती। औरत को जब भी तोड़ा है, मोहब्बत ने ही तोड़ा है। मियाँ बीवी, जब शोहर अपनी बीवी को हकीकी मोहब्बत देता है तो बीवी अपने वालिदैन से भी बड़ा दर्जा अपने शोहर को दे देती है। अच्छा शोहर, बेटियां जब ससुराल में खुश हों तो वो खुद ही मेके जाना कम कर देती हैं, क्योंकि शोहर के बगैर दिल नहीं लगता। अगर शोहर अच्छा हो तो बीवी बुरे ससुराल में भी गुजारा कर लेती है। शरीफ औरत।
शरीफ औरत जिससे एक बार जुड़ जाए फिर वही उसका सब कुछ होता है और के साए का सवाल ही पैदा नहीं होता। जान दे देगी, शिर्क का ख़याल तक ना लाएगी। बेहतरीन मियाँ बीवी। बेहतरीन मियाँ बीवी की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि वो आपस में इख्तलाफात और नाराज़गी के बावजूद एक दूसरे का ख़याल और फ़िक्र करना नहीं छोड़ते। शोहर का लापरवाह होना बीवी को और बीवी का लापरवाह होना शोहर को नफ्सियाती मरीज़ बना देता है। शोहर और बीवी, जब शोहर अपनी रूठी बीवी को प्यार से मनाता है तो अल्लाह पाक को उसकी ये अदा बहुत पसंद आती है। बीवी का एतमाद, बीवी जब अपने मसाइल शोहर को बताती है तो इसका ये मतलब नहीं होता वो शिकायत कर रही है, बल्कि वो आप पर एतमाद करती है। मियाँ बीवी के दरमियान ऐसा ताल्लुक़ होना चाहिए कि दोनों एक दूसरे के बगैर ना रह सकें। बीवी जिस तरह इस्त्री करने से कपड़ों में जान आ जाती है, बिल्कुल इसी तरह सबके सामने बीवी को इज़्ज़त देने से बीवी में भी जान आ जाती है। मर्द की शिकस्त, दुनिया की सारी कामयाबियाँ समेटने के बाद भी मर्द अपनी मनपसंद औरत के कदमों में शिकस्त तस्लीम कर लेता है। मियाँ बीवी का रिश्ता, मियाँ बीवी का रिश्ता मुकाबले का नहीं, मोहब्बत का रिश्ता है। अगर ये दोनों आपस में मुकाबला करने लगें तो दुनिया का मुकाबला क्या खाक करेंगे। औरत का पहला गरूर उसका हुस्न होता है और आखिरी गरूर उसके बच्चे होते हैं। अपने आखिरी गरूर को मुकम्मल करने के लिए वो अपने पहले गरूर को खाक में मिला देती है। अपना और दूसरों का ख्याल रखें, खुश रहें, खुशियाँ बांटें।